B A third year home science students and M A M S C second semester students. ये कुछ चैप्टर्स ऐसे आए हैं जिनको आप दोनों क्लासेस को एक साथ पढ़ना है, तो मैं साथ में ही बता रही हूँ। पिछले क्लासेस में मैंने philosophy and dimensions of health के बारे में बताया। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं relationship between nutrition, food and health. Food और न्यूट्रिशन का हेल्थ के साथ क्या सहसंबंध है। देखो, हेल्थ बहुत ही ज़्यादा निर्भर करती है हमारे भोजन पर, हमारे न्यूट्रिशन पर, पोषण पर निर्भर करती है, हैं? और हेल्थ को बनाए रखने के लिए हमें भोजन यानी फूड लेना और हम किस प्रकार का फूड ले रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। हम जो भी खाना खाते हैं उसी के द्वारा हमारे शरीर काम करता है। हम जो कुछ भी लेते हैं, जो न्यू जो फूड हम कंज्यूम कर रहे हैं, वही न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी में जाते हैं। इसका मतलब है कि हमारा जो फूड है वो हेल्थ के साथ पूरी तरह से रिलेटेड है। और कैसे रिलेटेड है, यूँ कहें कि ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जो हमारी हेल्थ है वो न्यूट्रिशन पे डिपेंड करती है और पूरी तरह डिपेंड करती है। हम जैसा न्यूट्रिशन लेंगे वैसे हमारी हेल्थ होगी। हम हेल्दी न्यूट्रिशन लेंगे, बैलेंस्ड न्यूट्रिशन लेंगे, हमारी हेल्थ अच्छी होगी। हम्म, आ, ये मेरी वाली बुक में जो न्यूट्रिशन की बुक है, आ, संपूर्ण आहार एवं पोषण विज्ञान, ये सभी बच्चों के पास है। और इसका सेकेंड पार्ट जो है वो page number fifth and sixth, उसी पे ये चैप्टर चल रहा है। तो आप सब बुक खोल लीजिए और बुक से डायरेक्ट पढ़ सकते हैं। <clears throat> ये भोजन पर डिपेंड करता है। तो हर व्यक्ति की जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट होती है, अभी मैंने आरडीए बताया है कि जब व्यक्ति सभी न्यूट्रिएंट्स को अपनी आवश्यकता के अनुसार भोजन के द्वारा पूरा करता है तो वो व्यक्ति पूरी तरह से स्वस्थ रहता है। जैसा आरडीए सजेस्ट कर रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी, उसके अकॉर्डिंग हम कैलोरीज लें, प्रोटीन लें, फैट लें, कार्बोहाइड्रेट और मिनरल्स वगैरह, विटामिन सभी कंज्यूम करें तो निश्चित रूप से हम हेल्दी रहेंगे। लेकिन यदि हम डेफिशिएंट डाइट लेते हैं, इनएडिक्वेट डाइट लेते हैं, प्रॉपर डाइट नहीं ले पा रहे हैं, तो हम अंडर नरिश्ड रह जाते हैं। यदि हम आवश्यकता से ज़्यादा खाते हैं तो हम ओवरवेटेड हो जाते हैं। ओवरवेट यानी ओबेसिटी के शिकार हो जाते हैं। फिर हम तमाम सारी बीमारियों से घिरते हैं। वो है हृदय संबंधी रोग, उसमें हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, तरह तरह की ये जितनी भी ओबेसिटी के कारण होने वाली समस्याएँ हैं वो सब इसी वजह से होती हैं। इसलिए कहा जाता है कि उचित पोषण उत्तम स्वास्थ्य का निर्माता होता है। मतलब जित जो न्यूट्रिशन हम लेंगे, प्रॉपर न्यूट्रिशन लेंगे तो हमारी हेल्थ अच्छी बनी रहेगी। स्वस्थ शरीर ही जो पोषक तत्वों को उचित मात्रा में ग्रहण करने व उनका शरीर में उचित उपयोग करने में समर्थ होता है। ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि हेल्दी बॉडी होगी तो वो हेल्दी बॉडी सारे न्यूट्रिएंट्स को अच्छी तरह से शरीर में एब्जॉर्ब करेगी, यूटिलाइज करेगी और काम करने के लिए यूज़ करेगी। इससे ये पूरी तरह से स्पष्ट होता है कि न्यूट्रिशन भी हेल्थ के ऊपर निर्भर करता है। स्वास्थ्य भोजन पर निर्भर है। इस कथन को स्पष्ट करने के लिए हमें कुछ बातों को समझना चाहिए, जैसे शारीरिक स्वास्थ्य यानी फिज़िकल हेल्थ। मैंने पिछले क्लास में भी आपको फिज़िकल हेल्थ की डेफिनेशन बताई थी कि जब शिशु जन्म लेता है तो उस समय उसका वज़न केवल छः से दस पौंड के लगभग होता है, यानी ढाई से तीन किलो का होता है। यदि शिशु धीरे धीरे वृद्धि करता है और एक प्रौढ़ व्यक्ति का आकार ग्रहण कर लेता है तो ये सब वृद्धि और विकास के कारण हुआ। और शरीर की वृद्धि व शारीरिक रूप से स्वास्थ्य और क्रियाशीलता या उसे क्रियाशील बनाए रखने के लिए पौष्टिक तत्व शरीर में कुछ निश्चित कार्य करते हैं जो कि निम्नलिखित होते हैं। वो कौन से कार्य होते हैं? पहली चीज़ तो शरीर का निर्माण करना। भोजन हमारे शरीर का निर्माण का कार्य करता है, यानी शरीर का निर्माण छोटी छोटी आप सबने जानते हो कि हम सबकी शुरुआत माँ के गर्भ में एक सिंगल सेल से होती है।
स्पर्म पिता से मिलता है और ओवम माँ से। ये दोनों मिलकर एक सिंगल कोशिका को जन्म देते हैं और वह कोशिका फर्टिलाइज होकर एक से दो, दो से चार, चार से आठ करते करते नौ महीने नौ दिन में एक गर्भस्थ शिशु पूरी तरह से बनकर शरीर से बाहर आता है। <clears throat> यानी शरीर का निर्माण छोटी-छोटी कोशिकाओं से होता है और प्रत्येक जो कोशिका होती है उसके निर्माण के लिए कुछ पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जैसे प्रोटीन है, मिनरल्स, वाटर और कई अन्य न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जिनकी आवश्यकता होती है। वही तत्व शरीर का निर्माण और वृद्धि का कार्य भी करते हैं। शिशु अवस्था से किशोरावस्था तक भोज्य पदार्थ अधिक मात्रा में आवश्यक होते हैं, क्योंकि इस अवस्था में शरीर में निर्माण कार्य बहुत तेज़ी के साथ होते हैं। हम सब जानते हैं एक शिशु जो जन्म लेता है एक साल में इतना बड़ा हो जाता है कि वो अपने पैर पे चलने लगता है, धीरे धीरे करके चलता है, थोड़े थोड़े शब्द तोड़ तोड़ के बोलना शुरू करता है, आऊँ ऊँ की आवाज़ें करता है। हम्म, इसका मतलब है कि लगातार विकास हो रहा है और धीरे धीरे करके वो किशोरावस्था में पहुंचता है, जबकि बहुत ज़्यादा विकास होता है। तो पूर्ण विकसित शरीर ही स्वस्थ कहलाता है। जब पूरी तरह से विकास हो जाता है तो वो स्वस्थ व्यक्ति कहलाता है। अतः हम कह सकते हैं कि भोजन से शरीर का पोषण होता है और पोषण ही उत्तम स्वास्थ्य बनाए रखने में सहायक होता है। तो पहला पॉइंट समझ में आया कि <clears throat> भोजन जो भी हम करते हैं वह उनसे जो पोषक तत्व प्राप्त होते हैं वो हमारे शरीर के निर्माण कार्य में लगते हैं। और शरीर के निर्माण का कार्य, शरीर का बनना सबसे ज़्यादा भ्रूणावस्था और गर्भावस्था, यानी जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है, दो महीने का होता है तो हम उसे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कहते हैं। हम्म, और जब दो महीने के बाद वो एम्ब्रो हो जाता है, जब वो जन्म ले लेता है तो वह नवजात शिशु कहलाता है। एक साल तक वह शैशवावस्था में रहता है और उसके बाद वह एक से लेकर तीन वर्ष तक पूर्व विद्यालय अवस्था, फिर तीन से लेकर थ्री प्लस में आजकल एडमिशन हो जाता है, बारह वर्ष तक की उम्र विद्यालय अवस्था, फिर तेरह से अट्ठारह वर्ष की अवस्था किशोरावस्था है, जबकि पुनः बहुत ज़्यादा शरीर में निर्माण के कार्य और डेवलपमेंट्स होते हैं। वृद्धि एवं विकास लगातार होता है, उनके शरीर का आकार बदलता है, लंबाई बदल लंबाई बढ़ती है, वज़न बढ़ता है, शरीर सुडौलता लेता है, आवाज़ में परिवर्तन आता है, गुप्तांगों में परिवर्तन आते हैं। हम्म, तो कई तरह के और वो उनका मानसिक विकास भी होता है, मानसिक रूप से भी वो परिपक्व या डेवलप्ड हो रहे हैं। हाँ, फिर आती है प्रौढ़ावस्था। प्रौढ़ावस्था में दो इम्पॉर्टेंट स्टेज जो फीमेल्स में होती हैं वो है गर्भावस्था और सॉरी दुग्धपान की अवस्था। जो लास्ट स्टेज आती है एबव सिक्सटी से लेकर के जब तक व्यक्ति जीवित रहता है वो है वृद्धावस्था। तो अंतिम क्षणों में निर्माण का कार्य तो नहीं होता, लेकिन शरीर को पूरी तरह से मतलब कहना चाहिए कि शरीर अपना कार्य करता रहे, इसके लिए प्रक्रियाएँ लगातार होती रहती हैं। और ये सब तभी संभव है जब हम एडिक्वेट न्यूट्रिशन ग्रहण करें, मतलब ऐसा न्यूट्रिशन लें, ऐसा भोजन ग्रहण करें जिससे भोजन के सभी पोषक तत्व, जो कि सातों पोषक तत्व हैं, वो आर डी ए ट्वेंटी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग हमारे शरीर को प्राप्त हो सकें, तो हम पूर्णतः स्वस्थ रहेंगे। तो ये बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को कि न्यूट्रिशन का किस तरह हमारी हेल्थ के साथ रिलेशन है। ऊर्जा प्रदान करना दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट। शरीर में भोजन के द्वारा ऊर्जा का उत्पादन होता है तथा वही ऊर्जा शारीरिक क्रियाकलापों को संपन्न करती है। परिश्रम के द्वारा शरीर से ऊर्जा का व्यय होता है। हम सबको मालूम है जब हम काम करते हैं तो हमने जो कुछ भी ऊर्जा ग्रहण की है वो ऊर्जा खपत हो जाती है और फिर शरीर डिमांड करता है। अत्यधिक परिश्रम करने वाले व्यक्ति को बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। मैंने आपको आर डी ए पढ़ाते समय बताया था कि वर्क तीन तरह के होते हैं, सेडेंट्री वर्कर, मॉडरेट वर्कर और हैवी वर्कर। जो सेडेंट्री होते हैं वो हल्के फुल्के कार्य करते हैं, जो मॉडरेट हैं वो हल्के फुल्के के साथ थोड़े मानसिक और बाहरी कार्य भी करते हैं, यानी शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार के कार्य। और अत्यधिक परिश्रम, इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम, जैसे लेबर क्लास है, मजदूर वर्ग है, रिक्शा चालक हैं, कुली हैं, ये सब अत्यधिक कठिन परिश्रम के कार्य करते हैं। तो जैसे जैसे हम परिश्रम करते हैं उसी हिसाब से हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अगर हमारे शरीर को परिश्रम के अनुसार ऊर्जा प्राप्त नहीं होती तो शरीर का क्षय होने लगता है, हमारा स्वास्थ्य गिरने लगता है। तो इस प्रकार से भोजन हमें ऊर्जा प्रदान करता है और उस ऊर्जा से हमारे शरीर के कार्य करने की क्षमता बढ़ती है। शरीर के क्रियाशील अंगों को सुचारू रूप से क्रियाशील रखना, शरीर के आंतरिक और बाह्य सभी अंग होते हैं। हम लोगों ने देखा शरीर के अंगों का निर्माण, उनके टूट फूट की मरम्मत, इन सब के लिए पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ उनको क्रियाशील रखने के लिए भी पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे हृदय है तो जिस दिन से हमारा हृदय बना, माँ के गर्भ में जब हम एक माह के गर्भस्थ शिशु थे, उसी समय हमारे हृदय का निर्माण हो गया और हृदय कार्य करने लग गया है, अपना हार्ट बीट शुरू हो गई और ये तब तक, जब तक हम जीवित रहते हैं, तब तक हार्ट बीट करता रहता है। इस हार्ट बीट को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। हार्ट बीट कभी भी ना तो बढ़नी चाहिए और ना ही घटनी चाहिए। अगर बढ़ जाती है तो भी ये हमारी अस्वस्थता की निशानी है और घट जाए तो भी अस्वस्थता की निशानी है। मांसपेशियों के संकुचन व फैलाव में सहायता करना, शारीरिक तापमान को मांसपेशियों के संकुचन और फैलाव मतलब जो हमारी मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, वो सिकुड़ती हैं और फैलती हैं। ये कार्य लगातार होता रहता है। जैसे हमारे हार्ट की भी जो मसल्स हैं जब सिकुड़ती हैं तो ब्लड कलेक्ट होता है हार्ट में और जब फैलती हैं तो एरोटा से शुद्ध रक्त बह मतलब बाहर निकलता है, जो एरोटा यानी महाधमनीय से बाहर निकलता है और फिर छोटी छोटी धमनियों और आर्टरीज से, आर्टरीज़ और छोटी छोटी जो ब्लड कैपिलरीज हैं उनसे होते हुए हमारे शरीर के कोने कोने में पहुंचता है। ये इस बात के प्रमाण है कि हमारे शरीर की जो मांसपेशियां होती हैं वो फैलती और सिकुड़ती हैं। शारीरिक जो टेम्परेचर है वो कंट्रोल करता है, शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। देखो हमारा शरीर का तापमान 98.4 डिग्री नॉर्मल होता है। क्या हर समय तापमान घटता और बढ़ता रहता है? कभी हम पंचानवे पे आ जाते हैं, कभी हम 105 पे आ जाते हैं, ऐसा होता है? नहीं, ये तब होता है जब हमारी बॉडी इन्फेक्टेड होती है या कोई समस्या होती है। तो समस्या को हम भोजन के द्वारा, यानी भोजन है जो हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। शारीरिक विषैले पदार्थों को निष्कासित और निर्धारित नियंत्रित करना, निश्चित रूप से हमारे शरीर से जितने भी विषाक्त पदार्थ हैं वो पसीने के द्वारा, मलमूत्र के द्वारा प्रतिदिन शरीर से बाहर निकलते हैं और ऐसा तभी होता है जब हम नियमित रूप से एडिक्वेट न्यूट्रिशन ग्रहण करते हैं और वो खूब पानी पीते हैं। उस न्यूट्रिशन के साथ साथ तो शरीर से जितना भी पसीना निकलना है, टॉक्सिन्स बॉडी से पसीने और यूरिन के द्वारा निकल जाते हैं। इस तरह हमारे शरीर में वाटर का भी बैलेंस बना रहता है, जल का संतुलन और नियंत्रण होता है। शारीरिक जो पीएच होता है वो भी बैलेंस्ड होता है। शरीर के पीएच बॉडी में हर जगह अलग अलग है, जैसे ब्लड का पीएच है, वाटर का पीएच है, बॉडी में इंट्रासेलुलर फ्लूइड है, सब चीज़ का पीएच अलग अलग है, लेकिन वो पीएच कंट्रोल होता है जब Food के द्वारा, और वही हमारी बॉडी को स्वस्थ रखता है। ब्लड का जो कंपोजिशन है, हैं, ब्लड कोagulation है, ये सब कंट्रोल होता है न्यूट्रिशन के द्वारा। अगर ये कंट्रोल ना हो तो हम अस्वस्थ हो जाते हैं। इस तरह से पौष्टिक तत्व उपरोक्त जितने भी कार्य हैं उन सबको करने में हेल्प करते हैं, जिससे एक व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है। सामाजिक, अब ये तो आपको हमने शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में बात की, अब हम लोग बात करते हैं मानसिक स्वास्थ्य की। हम मेंटल हेल्थ की बात पहले कर चुके हैं कि what is mental health. तो व्यक्ति पूरी तरह से शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, लेकिन मानसिक रूप से मैंने बताया कि वो अस्वस्थ है, उसका व्यवहार असामाजिक है, तो क्या हम उस व्यक्ति को मानसिक स्वस्थ कहेंगे? बिल्कुल नहीं कहेंगे। तो व्यक्ति को संतुष्टि के द्वारा मानसिक रूप से स्वस्थ रखा जा सकता है। मतलब भोजन अगर अच्छा प्राप्त हो, व्यक्ति बहुत तृप्त हो जाए, हैं, तो मानसिक रूप से स्वस्थ रहता है। लेकिन ये वो, वो इसका एग्जाम्पल ऐसे है कि यदि हम किसी को भोजन ग्रहण करा रहे हैं, भोजन खाना देते समय हम रोटी प्यार से दें, लो भैया खा लो, आधी ही रोटी खा लो, हैं, लेकिन एक बार रोटी हम फेंक के दें कि खाना हो खाओ, नहीं खाना हो मत खाओ, तो इसका ये देखो दोनों भाव अलग हैं। हम्म, जो हमने प्यार से दिया है वह भोजन संतृप्त करेगा, वो संतुष्टि प्रदान करेगा, वो व्यक्ति को मानसिक रूप से स्वस्थ बनाएगा। लेकिन जो भोजन इस तरह दिया गया वो मानसिक रूप से व्यक्ति को असंतोष प्रदान करेगा। तो व्यक्ति को भोजन किस प्रकार से प्राप्त हो रहा है और भोजन उसकी इच्छा अनुसार हो, उसकी रुचि अनुसार हो, उसकी आदतों के अनुसार हो, तो वह भोजन मानसिक रूप से उसे पोषित करता है और पूरी तरह से मानसिक रूप से स्वस्थ बनाता है। संतुलित भोजन शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ इस भोजन के द्वारा कभी-कभी पूर्ण संवेगात्मक संतोष नहीं मिल पाता है। <clears throat> जब व्यक्ति नए वातावरण में भोजन ग्रहण करता है, नए माहौल में खाना खाता है, और उसका स्वाद परिवर्तन भी बहुत मायने रखता है, आदि के कारण पूर्ण संतोष वो महसूस नहीं कर पाता। ऐसे भोजन व्यक्ति को शारीरिक पोषण उसका नहीं कर पाते, परंतु मानसिक, शारीरिक तो नहीं करते और मानसिक भी नहीं कर पाते। जब तक व्यक्ति संतुष्ट व प्रसन्न नहीं होता, तब तक मानसिक रूप से स्वस्थता के लक्षण उसमें प्रकट नहीं हो सकते हैं। तो कई बार निराश व्यक्ति अपनी निराशा को छिपाने के लिए, मानसिक रूप से संतुष्ट होने के लिए अत्यधिक भोजन करता है। या तो भोजन बहुत मात्रा में करता है या भोजन की तरफ़ से एकदम विमुख हो जाता है। ये दोनों ही परिस्थितियाँ उसके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालती हैं। यदि आवश्यकता से अधिक भोजन करेगा तो मोटापे से ग्रसित हो जाएगा और कई बीमारियों से घिर जाएगा। जब आवश्यकता से कम भोजन करेगा तो वो कुपोषित हो जाएगा, अपर्याप्त तो पोषण जा रहा है, सारे न्यूट्रिएंट्स बॉडी में नहीं जा रहे हैं, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज सामने दिखाई देने लगेंगी। तो क्या वो मानसिक रूप से पूरी तरह स्वस्थ होगा? बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट इशू है वो है सामाजिक स्वास्थ्य। हम इसकी भी परिभाषा आपको समझा चुके हैं। हम सबको मालूम है कि हम लोग एक सामाजिक प्राणी हैं तथा समाज में अच्छा सामंजस्य बनाए रखने के लिए और इसके लिए बहुत आवश्यक होता है कि हम अपनी इच्छाओं को आदान प्रदान समाज के व्यक्तियों से ज़रूर करें। यही कारण है कि हम भारतीयों के यहाँ जो भी त्यौहार होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अभी होली बीता है, घर घर में गुजिया बनती है और हम लोग जो भी आते हैं उनको बहुत स्नेह और प्यार से कहते हैं, अरे हमारी बनाई गुजिया है, ज़रा खा के तो देखिए। तो ये हमारे सामाजिक स्वास्थ्य का द्योतक है। और फिर हम घर में अड़ोस पड़ोस में अपने रिश्तेदारों में अपनी बनाई हुई चीज़ों को भेजते भी हैं, आदान प्रदान करते हैं। जब हम भेजते हैं तो वहाँ से भी आती हैं। तो ये सब हमारे अच्छे सामाजिक स्वास्थ्य के लक्षण हैं। तो ये हमारी इच्छाओं को आदान प्रदान करने का एक तरीका भी है। इच्छाओं, भावनाओं, प्रेम, सहयोग, मित्रता आदि को प्रकट करने का माध्यम हमारा भोजन ही होता है। और भोजन, भाई हमारे घर भी आइए, एक समय आकर दो रोटी ज़रूर खाइए, मुझे जो आता है वैसे ही मैं बनाकर खिलाऊँगी। हैं, ये जब हम कहते हैं, हमारे मित्र ना चाहते हुए समय निकाल कर ज़रूर हमारे घर आते हैं और फिर सब मिलकर बातें करते हैं, अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं। इससे मित्रवत वातावरण बनता है और व्यक्ति सामाजिक रूप से सभी लोग स्वस्थ बनते हैं। तो यानी भोजन एक बहुत बड़ा माध्यम है। व्यक्ति अपने मित्रों को भोजन करा के अपनी मित्रता और प्रेम को प्रदर्शित करता है इस तरह। हैं, इसी प्रकार कुछ सामाजिक त्योहारों, अभी मैंने सब बता दिया हैं कि विवाह, जन्मदिन आदि के अवसर पर व्यक्ति खुशी, प्रेम और सहयोग आदि भावनाओं का प्रदर्शन भोजन के माध्यम से करता है। हम पार्टी करते हैं, जरा सा कुछ होता है, अरे भाई पार्टी दो, पार्टी दो, ये होता है ना। तो ये सब है, ये एक समाज का ही पार्ट है। सभी लोग अपनी इच्छाएँ व्यक्त करते हैं। किसी को शुगर है, भाई मिठाई खिलाओ, मिठाई खिलाओ, हम्म, कुछ हुआ तो भाई मिठाई खिलाओ, जबकि मालूम है कि उसको शुगर है, वो मिठाई नहीं खाएगा, लेकिन डिमांड ज़रूर करता है, हम्म, क्योंकि वो एक सामाजिक प्राणी है। इस तरह से जो भो जो हमारी हेल्थ है उसको बनाए रखने में भोजन बहुत महत्वपूर्ण सहयोग देता है। तो यूँ कह सकते हैं कि भोजन मनुष्य को शारीरिक, मानसिक और सामाजिक यानी फिज़िकल, मेंटल एंड सोशल रूप से स्वस्थ बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। परंतु इस बात को ध्यान रखना आवश्यक है कि स्वास्थ्य की जो पोषणीय स्तर पर महत्वपूर्ण प्रभाव वो डाल रहा है। उदाहरण के लिए अगर व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान है, चिंताग्रस्त है, तो भोजन ठीक तरह से वो ग्रहण नहीं कर सकेगा। जितना भोजन वो ग्रहण, जैसा भोजन ग्रहण किया है उसने, वही उसके शरीर में उचित रूप से वो भी, मतलब वो चिंताग्रस्त है, वो जैसे एग्ज़ाम में नहीं होता है कि तुम लोगों को बहुत टेंशन होता है तो खाना नहीं खाते हो, या चबाना पड़ेगा इसलिए पतली पतली दाल खा ली, पतली खिचड़ी खा ली, चबाना ना पड़े। तो ये, ये इस तरीके से हमको उस समय बैलेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर हम ऐसा ध्यान दे दें तो हमारे मस्तिष्क को यानी हमारे मानसिक स्वास्थ्य उचित रहता है। अगर व्यक्ति के सामाजिक संबंधों में कोई तनाव होता है तो वो भी हमारे स्वास्थ्य के ऊपर बड़ा प्रभाव डालता है। और उस अवस्था में व्यक्ति के पोषणीय स्तर जो है वो अप्रत्यक्ष ढंग से प्रभावित हो जाता है। तो इस तरह से पूरी बात को अगर हम समझें तो ये एकदम स्पष्ट है कि हमारे हेल्थ के ऊपर न्यूट्रिशन और फूड का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। यानी इन तीनों के अंदर हेल्थ, फूड एंड न्यूट्रिशन बहुत घनिष्ठ संबंध है और इस सम, ये अटूट संबंध है। इस संबंध को हटाया या मिटाया नहीं जा सकता है। एक दूसरे के पूरक हैं और एक दूसरे के ऊपर निश्चित प्रभाव डालते हैं। तो हमें हमेशा उचित और पौष्टिक आहार का सेवन करना चाहिए। R D A twenty twenty के अकॉर्डिंग हमें सारे न्यूट्रिएंट्स प्रतिदिन भोजन द्वारा ग्रहण करने चाहिए और इसके साथ ही साथ अपनी नियमित दिनचर्या रखनी चाहिए। नियमित समय पर सोना, नियमित समय पर उठना, और प्रतिदिन शारीरिक व्यायाम करना, शरीर के सभी अंगों को क्रियाशील रखना, भोजन के साथ साथ ये भी अत्यंत आवश्यक है, तभी हमारा शरीर एक्टिव रहेगा और हम स्वस्थ रहेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये बहुत बड़ा चैप्टर था जिसे मैंने अभी आपको समझाया है और आप अच्छी तरह से अपने नोट्स बना लें और समझ लें। जिसको भी कोई क्वेश्चन पूछना हो आप चैट बॉक्स में डाल सकते हैं या पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। हिंदी की ये अच्छी किताब है, इस बुक से आप कंसल्ट करें और पीजी के स्टूडेंट्स इंग्लिश बुक्स कर कंसल्ट करने के लिए प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन के बुक में ये चैप्टर दिया है, जिसमें इंग्लिश में सारी डेफिनेशंस हैं और रिलेशन है। तो मैंने समझा दिया है, आप इंग्लिश और हिंदी दोनों बुक्स को कंसल्ट कर सकते हैं। Thank you.